हेलो दोस्तों, आज हम लोग थोड़ा हट के टॉपिक पे बात करने वाले हैं। आज हम लोग बात करने वाले हैं स्टैमरिंग पे, तोतलेपन पे, जिसका मैं भी शिकार हूँ। और देखिए दोस्तों, होता क्या है ना कि आपका बिलीफ सिस्टम क्या है, जैसे सोसाइटी में चल रहा है कि अरे ये तो तोतला के बोलता है ये, तो क्या इसके चलते आप टूट जाते हैं? क्या आप सोचते हैं ठीक है यार तोतलाते ही है ना, दिल तो साफ है ना, नीयत तो साफ है ना, ठीक है। तो ये मतलब सबसे ज़रूरी है और इसको एक्सप्लेन करने के लिए जो है आज मैं आपको अपनी ही स्टोरी सुनाऊंगा, ठीक है। तो कहानी स्टार्ट होती है स्कूल के टाइम से। स्कूल के टाइम पे बहुत ही बुरा हाल था, है ना, इतना बुरा था स्टार्टिंग में टू थ्री क्लास में कि जो है कबूतर को चबूतर बोलते थे, और मतलब फिर वो धीरे धीरे जो है थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत इम्प्रूवमेंट आने लगता है। लेकिन फिर भी क्योंकि मजाक तो बनता ही था और उस समय अंडरस्टैंडिंग भी कम रहती है स्कूल के टाइम पे, तो हमको लगा कि इससे अच्छा है ना कि मतलब बात ही मत करो, उतना बोलो ही मत। तो बस वही जो चार पांच फ्रेंड जो घर के पास रहते थे और स्कूल में एक दो फ्रेंड, बस यहीं तक जो है अपनी दुनिया सीमित थी, क्योंकि लगता था कि बाकी लोग तो मजाक बना देंगे। और यही चीज़ चलता रहा लगभग क्लास ट्वेल्थ तक। क्लास ट्वेल्थ में विद गॉड ग्रेस थोड़ा मैथ भी बढ़िया रहा, थोड़ा इंग्लिश भी बढ़िया रहा, और इसके चलते जो है एनडीए टू का एग्ज़ाम जो है वो क्रैक हो गया। और फिर लाइफ का टर्निंग पॉइंट आया जब एसएसबी देने का मौका मिला बेंगलुरु में। नेवल एकेडमी ऑप्ट किया कर दिया था और उसका जो है फिर जो एसएसबी है वो बेंगलुरु में हुआ। वहाँ पे सात आठ दिन रहने का मौका मिला और वो टर्निंग पॉइंट लेके आया। वहाँ पे ऐसे ऐसे बंदों को देखा जिनको अपने बुक्स के अलावा देश में क्या चल रहा है, विदेश में क्या चल रहा है, उसके बाद उनका जो थिंकिंग प्रोसेस है, उनका जो मल्टीटास्किंग है, उसका तो कोई जवाब ही नहीं है। तो ये चीज़ देख के मैं और घबरा गया यार, ठीक है। थोड़ा अच्छा तो लगा कि चलिए एनडीए का रिटन एग्ज़ाम जो बहुत कम दोस्तों का क्रैक हुआ था उसमें मेरा भी क्रैक हुआ। मेरे स्कूल के जो टॉपर हैं उनका क्रैक हुआ था, फिर मेरा भी हुआ, तो अच्छा लगा कि चलो यार बढ़िया हुआ यार। लेकिन जब वहाँ पहुँचा तो मुझे जो है बहुत अजीब लगा। मैं जो दूसरे जो वहाँ पे बंदे हैं उनसे कुछ बात ही नहीं कर पा रहा हूँ, क्योंकि मैंने आपको बताया कि मैं हार्ड को इंट्रोवर्ट हो गया था, ठीक है। और वो लोग जो है बैठ के गॉसिप कर रहे हैं, तुम्हारे लखनऊ में क्या होता है, तुम्हारे जो है ट्रेवनकोर में क्या होता है, क्योंकि पूरे इंडिया से लोग पहुंचते हैं एसएसबी बोर्ड में। और मैं जो है किनारे में बैठा हुआ हूँ, समझ ही नहीं आ रहा है क्या करूँ। और इंटरव्यू तो आप समझ ही सकते हैं, सब टास्क में मैं जो है बहुत ख़राब परफॉर्मेंस रहा, बहुत ही बेकार परफॉर्मेंस रहा। और एक ऑफिसर जो है मुझे ऑब्जर्व कर रहे थे, तो वो मुझसे बात करे और बोले कि देखो स्टैमरिंग का प्रॉब्लम है और अगर तुम बात ही नहीं करोगे, है ना, तो तुम्हारा जो आवाज़ है वो खुलेगा कैसे, ये प्रॉब्लम कम कैसे होगा, है ना। तो तुमको जो है, मैंने अभी आपको जो बताया, ये जो पेन वाला एक्सरसाइज है, ये पेन रख के जो है अलग अलग आवाज़ निकालना है, ठीक है। उसके बाद जो है टंग का एक्सरसाइज करना है, उसके बाद जो है ज़ोर ज़ोर से बोल के न्यूज़पेपर पढ़ना है, गाना गाना है। आपने कई बार देखा होगा कि मैं यूट्यूब पे भी ज़ोर ज़ोर से गाना गाता हूँ, वो उसी का मतलब एक मतलब प्रोसेस है, ठीक है, करना पड़ता है। और फिर मैंने इस पर वर्कआउट करना स्टार्ट किया। उसके बाद अपना कॉलेज कंप्लीट किया। कॉलेज कंप्लीट करने के बाद जो है एस बी आई एसोसिएट का मेरा रिटन एग्ज़ाम क्वालिफाई हुआ, ठीक है। और मेरा जो दूसरा इंटरव्यू रहा वो स्टेट बैंक ऑफ इंदौर का, इंदौर में जाके मेरा इंटरव्यू कंडक्ट हुआ। इंटरव्यू तो अच्छा गया, लेकिन जो है मेरा रिटर्न में ही जो है परफॉर्मेंस ख़राब था, तो इस वजह से वहाँ पे सिलेक्शन नहीं हुआ। और तब तक क्या था कि मेरे घर के आसपास सब कोई क्लर्क का एग्ज़ाम देता था। चूँकि मेरा रिटर्न क्वालिफाई हुआ, थोड़ा कॉन्फिडेंस और बढ़ा। उसके बाद मैं पीओ का भी एग्ज़ाम देने लगा। फिर लगभग और हमको जो है डेढ़ दो साल लगे। उसके बाद जो है तीन पीओ का रिटर्न एग्ज़ाम क्वालिफाई हुआ और जो है आ, मतलब तीन इंटरव्यू मैंने दिया। एक ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स जिसमें कि मैंने ढाई साल जॉब किया लुधियाना में। दूसरा एसबीआई एसोसिएट मेरा जो है स्टेट बैंक ऑफ हैदराबाद में सिलेक्शन हुआ था। और तीसरा जो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का जो प्रॉपर है, ये तीन देने का मौका मिला जिसमें दो Final हुआ। ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स जिसमें पहले मैंने ज्वाइन कर लिया था और ज्वाइन करने के बाद जो है मेरा मतलब state bank of India proper उसका इंटरव्यू हुआ था और एसोसिएट बैंक का। अब चूंकि मेरी पोस्टिंग लुधियाना में थी और मुझे आना था अपने home town Bokaro steel city यानी झारखंड, तो मैं उस प्रोसेस में था कि मैं, क्योंकि हमारा जो ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स का ब्रांच है वो जो है इधर बहुत कम है, वो जनरली जो है पंजाब, हरियाणा, न्यू दिल्ली उधर ज़्यादा फैला हुआ है और अभी तो वो पीएनबी में मर्ज हो गया है। तो मैं कोशिश में लगा था कि किसी तरह जो है अगर झारखंड आ सकूँ, अगर नहीं हो तो बिहार, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल नज़दीक आ सकूँ यार, क्योंकि मेरा दिल लगता नहीं था। तो मैंने फिर अपना पहले तो छः महीना तक मैंने जो है मतलब अपना स्टेट बैंक ऑफ हैदराबाद का ज्वाइनिंग रुकवा के रखा, उसमें लिख दिया कि अभी प्रॉब्लम है, मैं बाद में आऊँगा। लेकिन फिर जब जो है प्रोसेस मेरा इधर चलने लगा तो फिर मैंने उसको ज्वाइन नहीं किया, ठीक है। और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का इंटरव्यू बहुत घटिया हुआ था, बहुत ख़राब हुआ था, क्योंकि मैंने वहाँ पे टिक किया था इंग्लिश और नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको जो है उसको लिंक मिल जाएगा लास्ट टाइम जब इंटरव्यू था सेवन जेपीएससी का, तो उस समय मैंने शेयर किया था कि वहाँ पे क्या प्रॉब्लम हुआ था। वहाँ पे यही प्रॉब्लम हो गई थी कि जैसे हम लोग क्या सोचते हैं ना, माइंड में यही चलते रहता है कि कुछ भी वहाँ गड़बड़ नहीं होना चाहिए, कुछ भी आउट ऑफ बॉक्स या आउट ऑफ टॉपिक नहीं आना चाहिए, और फिर वैसा आने से जो है डिस्टर्ब हो ही जाते हैं। वही प्रॉब्लम वहाँ भी हो गई थी कि medium of interview English fill up किया था और उन्होंने जो है बीच में हिंदी में कुछ पूछ दिया, मैंने हिंदी में जवाब दे दिया। उन्होंने कहा आपने तो कहा था कि इंटरव्यू इंग्लिश में होना चाहिए, बस वहीं पे मैं नर्वस हो गया, कहानी ख़त्म, ठीक है। उसके बाद जो है अब क्लर्क हो गया, वहाँ से फिर थोड़ा जो है अच्छा लगने लगा, मेहनत अच्छी होने लगी, तो फिर पीओ पे आ गए। फिर पीओ पे पता चला कि भाई आरबीआई और नाबार्ड इससे भी जो है बैंक पीओ से भी जो है अप है, तो फिर उसकी तैयारी में लग गए। तो आरबीआई का तो मतलब मेंस निकला नहीं, 25 नंबर से रह गया, लेकिन जो नाबार्ड है, नाबार्ड ग्रेड ए, उसका जो है मेंस क्वालिफाई हो गया। उसका इंटरव्यू भी चंडीगढ़ में था और ये इंटरव्यू ऐसा था कि जो बोर्ड मेंबर है वो आपका बैठे थे लखनऊ में और हम बैठे थे चंडीगढ़ में, और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू जो है वो इंटरव्यू था, ठीक है। और एसबीआई वाला दोनों इंटरव्यू जो है वो पटना में हुआ था, पटना जोन में हुआ था, ठीक है। एसबीआई मेन पीओ का भी और एसबीआई एसोसिएट का भी। तो नाबार्ड के जब इंटरव्यू दिया तो इंटरव्यू तो बहुत अच्छा गया, लेकिन वही है मेंस में नंबर जो है वो कम ही रहा, इसलिए सिलेक्शन नहीं हुआ। और आ, उसके फिर जो है उसके बहुत टाइम के बाद जो है फिर फाइनली सिक्स जेपीएससी का जो है इंटरव्यू देने का मौका मिला, क्योंकि बीच में बहुत बार जो है डिफरेंट डिफरेंट जो है बिहार, यूपी, अलग अलग स्टेट के जो है पीटी एग्ज़ाम में ही फेल होते रहे। और यहाँ तो आपको पता ही है कि मतलब अभी थोड़ा एग्ज़ाम मतलब जल्दी जल्दी होना स्टार्ट हुआ है, है ना। तो with God grace six JPSC mains जो है वो क्वालिफाई हुआ, इंटरव्यू देने का भी मौका मिला, 54 मार्क्स आया, ठीक ठाक ही रहा, लेकिन वही बात है कि मेंस में तो ज़्यादा नंबर होना चाहिए ना, वो नहीं था, ठीक है। तो यही जो है आपको शेयर करना था कि ठीक है, हम तोतले हैं तो क्या हुआ, दिल वाले हैं। यार बातों को जो है ना दिल और दिमाग पे लगने नहीं देना है, ठीक है, क्योंकि हमारा सिस्टम तब वैसा काम करता है। अगर आप दूसरों की बात सुन के किसी भी चीज़ में जो है उसको दिल पे लगा लेंगे, दिमाग में लगा लेंगे और डिप्रेशन में चले जाएंगे, तो फिर इम्प्रूवमेंट होगा क्या? अगला तो बोल के चला गया, लेकिन नुकसान किसका जा रहा है? आपका जा रहा है, ठीक है। और नो डाउट कुछ कुछ बात तो वैसा होता है जो लगता है, लेकिन मैक्सिमम बातों को लगने नहीं देना है यार, ठीक है। और वर्कआउट करना है, आप लोग कर भी रहे होंगे, क्योंकि इट्स ऑल अबाउट कॉन्फिडेंस कि हम कर सकते हैं, हम कर लेंगे।
और या तो बुक से या तो जो है यूट्यूब से कुछ ना कुछ से जो है आप खुद को जो है मोटिवेटेड रखिए, क्योंकि तैयारी के दौरान ये बहुत बड़ी समस्या आती है प्रिपरेशन के दौरान कि खुद को कैसे, क्योंकि बहुत सारे ऐसे मतलब इंसिडेंसेस आएंगे ना कि आपको लगेगा कि अब अब नहीं हो सकता यार, ठीक है, इतना निगेटिव माहौल है, अब नहीं हो सकता। आपको कितनी बार गिव अप करने का मन करेगा, लेकिन वही है कि जर्नी स्टार्ट क्यों किए थे ये सोचना होगा। ठीक है यारो, ऑल the best, MEHNAT HOGI JEET HOGI।